यूजीसी नेट का एग्जाम अगर आपने दिया था तो I am damn sure कि आपने आंसर की डाउनलोड करके जो अपना ऑब्जेक्शन है वो रेज कर दिया होगा। अब आप इंतजार कर रहे होंगे रिजल्ट का और फाइनल आंसर की का। सो बहुत सारे कैंडिडेट हमसे लगातार ये सवाल पूछ रहे थे कि भाई रिजल्ट कब आएगा, कब आएगा और आंसर की कब आएगी। तो अब उसका आंसर मिल गया है, अब उसका जो जवाब है वो मिल गया है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि रिजल्ट आपका यूजीसी नेट का कब तक आ सकता है, उसको कैसे चेक करना है, कहाँ पर चेक करना है और आंसर की को लेकर क्या अपडेट है। सो अगर आपने एग्जाम दिया था, रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं, तो आप इस वीडियो के साथ बने रहिए एंड तक, बीच में बिल्कुल मत स्किप करिए। हाय, हेलो, नमस्ते, मैं हूं नेहा आपके साथ और आप सब देख रहे हैं NBT tech-ed. देखिए, यूजीसी नेट का जो एग्जाम है जो june में हुआ था, उसके लिए जो प्रोविजनल आंसर की थी वो पहले ही रिलीज हो चुकी है। अब इंतजार है फाइनल आंसर की और रिजल्ट का। तो देखिए, जो भी कैंडिडेट रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं, अब आपका इंतजार खत्म होने वाला है क्योंकि सितंबर के आखिरी सप्ताह तक रिजल्ट आ सकता है। पूरी पूरी संभावना है कि 28 सितंबर तक आपका रिजल्ट आ जाए और साथ ही आपकी आंसर की भी आएगी, क्योंकि आपको पता ही है जो प्रोविजनल आंसर की रिलीज हुई है उसको रिलीज हुए काफ़ी वक्त हो गया है और अब इंतज़ार सिर्फ रिजल्ट्स का है। सो जैसे ही रिजल्ट आएगा आप ऑफिशियल वेबसाइट यानी कि ugcnet.nta.nic.in यहाँ पर जाकर अपना जो रिजल्ट है उसे डाउनलोड कर पाएंगे, चेक कर पाएंगे और ये देख पाएंगे कि भाई आप इस बार यूजीसी नेट के एग्जाम में क्वालिफाइड हैं या फिर नहीं। मुझे लगता है कि जो आंसर की पहले आई थी प्रोविजनल वाली, उससे ही बहुत सारे कैंडिडेट्स को आइडिया हो गया होगा, बट फिर भी आपको इंतजार, पूरी श्योरिटी के लिए इंतजार करना है रिजल्ट का, और रिजल्ट आपको 28 सितंबर तक ऑफिशियल वेबसाइट पर लाइव मिल जाएगा। लेकिन इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि अभी तक यूजीसी की तरफ से कोई एक ऑफिशियल डेट तो नहीं आई है, लेकिन पूरी की पूरी संभावना है, सूत्र यही बता रहे हैं, लंबे टाइम से जो इंतजार कर रहे थे कैंडिडेट, उनका इंतजार अब खत्म होने वाला है। अब आपको हम फटाफट से ये बता देते हैं कि जो स्टेप बाय स्टेप तरीका है रिजल्ट डाउनलोड करने का या फिर स्कोर कार्ड चेक करने का, वो क्या है। तो सबसे पहले तो इंटरनेट पर आपको यूजीसी नेट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो लिखनी है। उसके बाद आप जब वेबसाइट पर क्लिक करेंगे ना तो देखेंगे कि होम पेज पर रिजल्ट का एक लिंक फ्लैश हो रहा है, वो यूजीसी नेट june एग्जाम का ही लिंक होगा, आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपसे ना आपकी क्रेडेंशियल पूछी जाएंगी, यानी कि जो आपका एप्लीकेशन नंबर है, जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है, वो आपसे पूछी जाएगी, आपको उसे फिल करना है, फिल करके सबमिट कर देना है। जैसे ही आप अपनी क्रेडेंशियल सबमिट करेंगे ना, वैसे ही जो आपका रिजल्ट है ना वो आपके स्क्रीन पर आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, उसे चेक करना है, डाउनलोड करना है और फ्यूचर के इस्तेमाल के लिए एक हार्ड कॉपी भी अपने पास रख लेनी है, क्योंकि आपको नहीं पता कि भाई आपको कब उसकी ज़रूरत पड़ जाए। तो हार्ड कॉपी रखना मस्ट है, बहुत ज़रूरी है आपके लिए। आपको जानकारी दे देते हैं कि ये जो यूजीसी नेट वाला एग्जाम होता है ना, वो ह्यूमैनिटीज सब्जेक्ट में कंडक्ट कराया जाता है। जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाला सब्जेक्ट होता है उसके लिए CSIR होता है। सो जो भी कैंडिडेट असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं या फिर जूनियर रिसर्च फेलोशिप में इनरोलमेंट करना चाहते हैं, उनको यूजीसी का ये जो नेट वाला एग्जाम है वो देना होता है।
इसमें अगर आप क्वालिफाई होते हैं तो ही आप प्रोफेसर बन पाते हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर बन पाते हैं और रिसर्च कर पाते हैं, पीएचडी कर पाते हैं। हालांकि इस बार बहुत सारे नियम बदले गए हैं पीएचडी को लेकर और असिस्टेंट प्रोफेसर को लेकर। I am damn sure कि आपको वो जानकारी होगी क्योंकि हम अपनी वीडियोस के जरिए आप तक सारी चीज़ें पहुंचा ही चुके हैं। सो ये था रिजल्ट और आंसर की पर अपडेट। अगर आपको कुछ जानना है, कुछ और हमसे पूछना है तो आप आराम से बिना किसी हड़बड़ के कमेंट के जरिए हमें बता सकते हैं। पूरी कोशिश होगी कि हम आप तक पहुंचे और आपके हर सवाल का आंसर दे पाएं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मुझे यानी नेहा को दीजिए इजाजत। Keep watching NBT Tech-Ed.